आज हम बनाने वाले हैं Aloo capsicum की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मिनटों में बनके रेडी हो जाने वाली Recipe. ये 10 minute में बनके रेडी हो जाती है और इसे आप रोटी के साथ, चावल दाल के साथ या फिर लंच बॉक्स में भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। कुछ भी एक्स्ट्रा यूज़ नहीं करेंगे, बस जो हम नॉर्मल सब्ज़ी में घर का जो बेसिक मसाला होता है ना, बस वही यूज़ करेंगे और कुछ भी नहीं यूज़ करेंगे। और दो की जगह चार रोटी खा जाओगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। Hello everyone, welcome to my channel Justanotherfoodiegirl. तो चलिए फटाफट से इसे बना के रेडी कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले कढ़ाई ले लेंगे, उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे और यहाँ पे डाल देंगे तीन बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया, आप अपने पसंद की कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हो। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। और अभी यहाँ पे मैंने ले लिया है दो मीडियम साइज़ का आलू, एक मीडियम साइज़ का capsicum और यहाँ पे है एक मीडियम साइज़ का प्याज। सभी को हमने अच्छे से धुल के कट कर लिया है और अभी हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और यहाँ पे आपको तीन से चार मिनट लगेंगे और सभी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाएगी। इसे हमें नाइन्टी परसेंट कुक होने तक फ्राई कर लेना है। मुझे यहाँ पे टोटल चार मिनट हुए हैं और हमारा जो Aloo capsicum और प्याज है वो बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। नाइन्टी परसेंट तक यहाँ पे कुक हो चुका है, आप देख सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे कि इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। सेम ऑयल में हम यहाँ पे डाल देंगे वन बाई थर्ड छोटी चम्मच हींग, एक हरी मिर्च को चॉप करके डाल देंगे, एक सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डाल देंगे और यहाँ पे एक छोटे साइज़ का प्याज है जिसे हमने रफली चॉप कर लिया वो यहाँ पे डाल देंगे। सभी चीज़ों को हम यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। प्याज को भूनते हुए यहाँ पे मुझे एक से डेढ़ मिनट हुए हैं। अब जो हमने Aloo capsicum और प्याज को फ्राई करके रखा था ना, वो यहाँ पे डाल देना है। सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी हम यहाँ पे डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर। सभी चीज़ों को हमें यहाँ पे एक बार बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मैगी का मैजिक मसाला। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे गरम मसाला या फिर सब्जी मसाला भी डाल देते हैं। तो आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पे मैगी मसाला डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ जाता है। आप किसी भी सब्जी में डालो और सभी चीज़ों को हम वापस से एक बार बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, मैं यहाँ पे नमक डालना भूली नहीं हूँ, मैं वो लास्ट में डालूंगी ताकि जो हमारी सब्जी है ना वो क्रंची क्रंची रहे। अभी हम इसे कवर करके लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से कुक कर लेंगे और बीच में एक बार चला लेंगे। चलिए यहाँ पे हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अभी हमने ढक्कन हटाया, सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो कर दीजिए, ध्यान रखें कि आपकी सब्जी जले नहीं। और अभी हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे इसे चलाते हुए एक मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। एक मिनट यहाँ पे हो चुके हैं, मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है। आप देख के ही बता सकते हो कि ये बिल्कुल क्रंची बन के रेडी हुई है और बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग है। और आपने देखा ना इसे बनाना कितना ईजी है। रियली में कटिंग वटिंग सब लेके दस से बारह मिनट लगता है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसे मैं एक सर्विंग प्लेट में निकाल ले रही हूँ। आप इसे रोटी, चावल, दाल या फिर लंच बॉक्स में दो, पुलाव के साथ सर्व करो, सभी चीज़ों के साथ बहुत ही अच्छी जाती है। इनफैक्ट बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है।
आई होप कि आपको ये Recipe अच्छी लगी हो। अगर आपको ये Recipe अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दे, मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दे ताकि जब भी मैं कोई न्यू Recipe डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं और ये वाली Recipe फटाफट से बन के रेडी हो जाती है, तो एक बार ट्राई ज़रूर करें। मिलेंगे फिर एक इसी तरह की ईजी न्यू और मज़ेदार Recipe के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.